नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आपकी अपनी YouTube channel Studyfind में। मैं हूं आपके साथ अमरजीत कुमार। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि बिहार पुलिस फायरमैन में जो है क्वेश्चन किस प्रकार के पूछे जाते हैं। ओके दोस्तों, इसलिए दोस्तों अगर आप लोग बिहार पुलिस फायरमैन का फॉर्म फिलअप कर दिए हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक अवश्य देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हमने जो है पूरा 100 क्वेश्चन को कवर किया। ओके, तो आइए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो दोस्तों आप लोग के सामने पहला क्वेश्चन है, इसमें कह रहा है पाठ जोड़शाला बनकर बना है पाठशाला के मेल को जो है क्या कहा जाएगा? तो इसको जो है संयोग कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा? संयोग कहा जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी जो है यह करेक्ट आंसर है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरा की ओर, इसमें कह रहा है बहुव्रीहि समास में होता है कौन सा पद इसमें जो है प्रधान होता है? तो इसमें जो है दोस्तों तृतीय पद इसमें प्रधान होता है बहुव्रीहि समास में। तो इस बातों को आप लोग जो है ध्यान में रखिएगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर। इसमें कह रहा है दोस्तों सही उत्तर को छांटिए। क्या कह रहा है? सयना सयनागर कातर हिमालय संरचना के आधार पर क्रमशः इसका परिचय है। तो इसका जो है इनकी परिचय है वह है यौगिक है, रूढ़ है और योग रूढ़ है। ऑप्शन नंबर डी जो है यह करेक्ट आंसर है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। इसमें कह रहा है दोस्तों गौर कीजिएगा, इसमें कह रहा है निम्नलिखित वाक्य में रेखांकित क्रिया विशेषण शब्दों के भेदों का सही विकल्प चुनकर लिखे। तुम जितना खाओगे उतने ही ताकतवर बनोगे। इसमें कह रहा है यह जो है जितना और उतना जो है कौन सा क्रिया विशेषण है, इसमें यह कहा गया है। तो यह जो है दोस्तों परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है। क्या है? परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। ऑप्शन नंबर सी जो है यह करेक्ट आंसर है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। इसमें कह रहा है दोस्तों शांति से बैठकर अपना कार्य कीजिए में रेखांकित शब्द जो है शांति से, इसमें जो है कौन सा क्रिया विशेषण है? तो दोस्तों इसमें जो है रीतिवाचक क्रिया विशेषण। क्या है? रीतिवाचक क्रिया विशेषण। ऑप्शन नंबर सी जो है यह करेक्ट आंसर है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें कह रहा है जिसके हृदय में ममता नहीं है के लिए एक शब्द है, यानी कि अनेक शब्द का एक शब्द आप लोग को बोलना है। तो इसका आंसर होगा निर्मम होगा। क्या होगा? निर्मम। जिसके हृदय में ममता नहीं है उसका जो होता है एक शब्द वो होता है निर्मम होता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वह करेक्ट आंसर है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें कह रहा है यह मेरा घर है और वह तुम्हारा, रेखांकित शब्द यानी कि यह मेरा घर में जो है यानी कि यह जो है क्या चीज़ है, और ऑप्शन के अनुसार आप लोगों को बताना है कि यह मेरा जो है क्या चीज़ है। तो दोस्तों इसमें जो है यह मेरा एक सार्वनिक सार्वनामिक विशेषण है। क्या है? सार्वनामिक विशेषण। ऑप्शन नंबर सी जो है यह करेक्ट आंसर है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें कह रहा है शुद्ध शब्दों को छांटे। इसमें आप लोग को जो है शुद्ध शब्द को छांटना है। तो इसका जो है होगा इनकी शुद्ध रूप वह होगा यह मेरे दोस्त के पिताजी तंबाकू के पुराने व्यापारी थे। मेरे दोस्त के पिताजी तंबाकू के पुराने व्यापारी थे। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा।
चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें कह रहा है दोस्तों fill in the blanks by choosing the right option, और ऑप्शन दिया हुआ ऊपर, ये मैं आप लोग को दिखाना चाहता हूँ। ये कह रहा है दोस्तों neither New Year's Eve nor Valentine Day dash a national holiday in India. तो इसमें होगा इज होगा, इसमें खाली स्थान पे क्या होगा, इज होगा। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें कह रहा है दोस्तों, और एक बात मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, इसका जो इनकी पीडीएफ है आप लोगों को हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा इसका पीडीएफ। ओके, चलिए इसमें कह रहा है which of the following pairs in incorrect, इनमें से आपको चूज करना है कि कौन सा पेयर जो है इनकोरेक्ट है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है यह इनकोरेक्ट है, यह पेयर इसमें दिया हुआ उल्टा दिया हुआ है, इसमें क्या दिया हुआ है, मुर्गा मुर्गी होता है, मतलब उल्टा दिया हुआ है इसमें, तो इसका जो होगा आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा बोर एंड डैम। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें कह रहा है दोस्तों in the following in the following sentence one word is underline, choose the word which mean means most nearly the same as the underline word. इसमें कह रहा है जो वर्ड काला किया हुआ दोस्तों उसको जो है आप आपको जो है चूज करना है कि कौन सा इन चारों ऑप्शनों में से सही है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं इसमें जो होगा फॉल्स एंड डिस्टोयल जो है यह फॉल्स मतलब इनकी सही ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर डी जो है यह सही ऑप्शन है। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें कह रहा है दोस्तों the young one of a goat is kid and that of a hen is. अब आप लोग को जो है इसमें चूज करना है कि खाली स्थान पे क्या हो सकता है। तो इसका जो होगा करेक्ट आंसर वो होगा चिक होगा। क्या होगा, चिक, ऑप्शन नंबर बी होगा चिक। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें कह रहा है identity the word which is always used at as singular. तो इसमें क्या होगा इसका करेक्ट आंसर, तो वह होगा मिसलेस होगा। क्या होगा, मीन्सलेस, मिसलेस होगा। ऑप्शन नंबर सी जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे के लिए। इसमें कह रहा है दोस्तों choose the correct option to complete the following sentence, I bought all this book dash only R S seven hundred. तो आप लोग को इसमें खाली स्थान पे क्या हो सकता है वो आप लोग को बताना है। तो खाली स्थान पे जो होगा इन होगा। क्या होगा, इन होगा। ऑप्शन नंबर ए जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें कह रहा है दोस्तों fill in the blank by choosing the right option, either historical occasion और distinguished person dash commemorated on secular holidays. इस खाली स्थान पे क्या हो सकता है दोस्तों वो आप लोग को बताना है। तो खाली स्थान पे जो होगा दोस्तों हैव होगा। क्या होगा, हैव होगा। ऑप्शन नंबर सी जो है वह करेक्ट आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें कह रहा है दोस्तों डॉक्टर भीमराव अंबेडकर निम्न में से किसके साथ संबंधित नहीं थे? तो दोस्तों वह जो थे इनकी भीमराव अंबेडकर वह राज्य पुनर्गठन आयोग के साथ संबंधित नहीं थे। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है दोस्तों महिलाओं के मान मताधिकार से संबंधित सफरागेट्स मूवमेंट किस देश में चलाया गया? सफरामेंट सफरागेट्स मूवमेंट जो है दोस्तों आप लोग को बताना हुआ किस देश में चलाया गया, तो वह जो है दोस्तों ग्रेट ब्रिटेन में चलाया गया। ऑप्शन नंबर ए जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए इसमें कह रहा है दोस्तों राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? जी हाँ दोस्तों, तो वह जो होता है छः वर्ष का उसका कार्यकाल होता है। किसका? राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल छः वर्ष का होता है। अब अब आगे चलिए क्वेश्चन नंबर आगे में इसमें कह रहा है दोस्तों पंचायत पंचायत समिति के सदस्य मतलब अक्सर जो है डैश वर्ष के लिए चुने जाते हैं। मतलब यानी कि पंचायत समिति के जो होते हैं सदस्य वह कितने वर्ष के लिए चुने जाते हैं, तो आप लोगों को बताना है। तो वह जो है दोस्तों फाइव ईयर्स के लिए चुने जाते हैं, यानी कि पाँच वर्ष के लिए चुने जाते हैं। ऑप्शन नंबर बी जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है दोस्तों क्या कह रहा है देखिएगा एक बार। इसमें कह रहा है राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 का उद्देश्य क्या था? तो दोस्तों उसका जो उद्देश्य था, मुख्य उद्देश्य वह था शिक्षा सिर्फ उनके लिए है जो इसमें रुचि रखते हैं। ऑप्शन नंबर सी जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है दोस्तों लोकतंत्र को सफल बनाने के लिए क्या करना चाहिए? तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि लोकतंत्र को सफल बनाने के लिए जो दोस्तों बेरोजगार को रोजगार देना चाहिए, सुदृढ़ पंचायती राज होना चाहिए और नागरिकों को ईमानदार और उत्तरदायी होना चाहिए। तो इन चारों ऑप्शनों में जो है वह करेक्ट आंसर होगा, लेकिन ऑप्शन नंबर दो जो है वह नहीं होगा। इसमें कह रहा है सिर्फ शिक्षित लोगों को मतदान का अधिकार है, नहीं नहीं ऐसा बात नहीं है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है नक्सलवाद का अर्थ क्या होता है? तो इसका जो होता है अर्थ वह होता है रंगभेद होता है। क्या होता है? रंगभेद होता है नक्सलवाद का अर्थ। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है दोस्तों इनमें से राष्ट्रीय राजनीतिक दल कौन सा है? आप लोगों को बताना है कि इनमें से जो है राष्ट्रीय राजनीतिक दल कौन सा है, तो वह जो है दोस्तों बहुजन समाज पार्टी जो है यह राष्ट्रीय राजनीतिक दल है। ऑप्शन नंबर सी जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है लोकतंत्र जनता का, जनता के लिए एवं जनता के द्वारा है, किसने कहा था यह बात? तो यह बात जो है दोस्तों अब्राहम लिंकन ने कहा था। कौन कहा था? अब्राहम लिंकन ने कहा था। अब चलिए क्वेश्चन नंबर 25 की ओर, इसमें कह रहा है दोस्तों संघवाद का अर्थ क्या होता है? तो संघवाद का अर्थ होता है संघ और राज्य के बीच सत्ता का विकेंद्रीकरण। क्या होता है? संघ और राज्य के बीच सत्ता का विकेंद्रीकरण। ऑप्शन नंबर ए जो है वह करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है भारत एक डैश राष्ट्र राष्ट्र है? तो हम लोग जानते हैं कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। अब इसमें चलिए दोस्तों, भारत में दल विहीन जनतंत्र की परिकल्पना किसके किसने प्रस्तावित की थी? तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि जयप्रकाश नारायण ने जो थे यह दल विहीन जनतंत्र की प्रस्तावना पारित किया था। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। दोस्तों क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखिएगा, इसमें क्या कह रहा है। इसमें कह रहा है भारत के किस प्रधानमंत्री ने श्रीलंका में भारतीय शांति सेना भेजी थी? तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि राजीव गांधी जो थे वह श्रीलंका में भारतीय शांति सेना भेजा था। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। और इसमें जो है आप लोग को यह बात को याद करना आवश्यक है कि अभी जो है नरेंद्र मोदी यह भारत का चौदहवां प्रधानमंत्री है। कितना है? तो चौदहवां प्रधानमंत्री है हमारे नरेंद्र मोदी। ओके, और आठवें जो है, आठवें जो थे वह प्रधानमंत्री कौन थे? विश्वनाथ प्रताप सिंह। तो इस बातों को जो है आप लोग को जो है ध्यान में रखना जरूरी है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर उनतीस की ओर। इसमें कह रहा है इनमें से कौन सा देश द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान धुरी राष्ट्रगुट का सदस्य नहीं था? तो दोस्तों वह जो था यानी कि चीन जो था, चीन यह धुरी राष्ट्र का सदस्य नहीं था। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की और इसमें कह रहा है गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला, मतलब इसमें कह रहा है गांधी इरविन समझौता पर हस्ताक्षर कब हुआ? तो वह जो है दोस्तों 1931 में जो है 1931 में गांधी इरविन समझौता पर हस्ताक्षर हुआ। ऑप्शन नंबर बी जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर इसमें कह रहा है फ्रांस में आतंक का राज किसके शासनकाल को कहा जाता है? तो लुई सोलहवां के जो है शासनकाल को फ्रांस में आतंक का राज कहा जाता है। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर इसमें कह रहा है प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं का नारा किस घटना का परिमाण है? तो वह जो है दोस्तों अमेरिका स्वतंत्रता का घोषणा का पत्र का जो है यह परिमाण है। ओके, और दोस्तों मैं आप लोग एक बार फिर बता दूं कि इसका जो है पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर इसमें कह रहा है इनमें से कौन सी घटना द्वितीय विश्व युद्ध का परिमाण परिणाम नहीं है? तो राष्ट्र संघ का गठन जो है दोस्तों यह द्वितीय विश्व युद्ध का परिमाण परिणाम नहीं है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर इसमें कह रहा है दोस्तों गांधी जी जो है दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे थे? तो 1915 ईस्वी में जो है दोस्तों 9 जनवरी 9 जनवरी 1915 ईस्वी में जो थे गांधी जी मतलब जो थे वह अफ्रीका से भारत लौटे थे। और दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि गांधी जी गांधी जी जो थे वह दक्षिण अफ्रीका में 21 वर्ष तक रहे। कितना वर्ष तक? 21 वर्ष तक वहाँ पे रहे थे दक्षिण अफ्रीका में। तो इसको जो है इसको भी जो है आप लोग को याद कर लीजिएगा। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे क्वेश्चन में कह रहा है संयुक्त राष्ट्र का चार्टर कहाँ तैयार हुआ था?
तो वाशिंगटन में जो है वो वाशिंगटन में संयुक्त राष्ट्र का चार्टर तैयार हुआ था। ऑप्शन नंबर डी जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है इनमें से कौन राष्ट्र संघ का अंग नहीं है? तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि विश्व स्वास्थ्य संघ जो है दोस्तों यह राष्ट्र संघ का अंग नहीं है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो है दोस्तों यह राष्ट्र संघ का अंग नहीं है। ओके, अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है औरंगजेब की मृत्यु के पश्चात किस नेता के नेतृत्व में जाट काफ़ी शक्तिशाली हुआ था? तो वह जो है दोस्तों चूड़ामन के समय जो है, चूड़ामन के समय मतलब कि चूड़ामन जो है, चूड़ामन यह बहुत ही शक्तिशाली हो गया था औरंगजेब की मृत्यु के बाद। ओके, तो ऑप्शन नंबर सी हो, जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। अब इसमें कह रहा है सही सुलेमित कीजिए। गांधी युग जो है दोस्तों 1915 से उन्नीस के बीच हुआ था। ओके, तो ऑप्शन एक, एक तो गलत है। ऑप्शन बी भी देखिए, मोपला विद्रोह जो है दोस्तों 1921 में हुआ था, कहाँ पे? तो केरल में हुआ था मोपला विद्रोह। अब चलिए ऑप्शन नंबर सी में को देखते हैं। इसमें कह रहा है राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ की स्थापना कब हुई थी? तो 1925 में हुई थी। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वह करेक्ट आंसर हो, होगा। और इसमें कह रहा है ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन की स्थापना कब हुई थी? 1921 में, नहीं नहीं, इकतीस अक्टूबर 1920 में जो है ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन की स्थापना हुई थी। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्रीय स्वयं सेवक जो है इसकी स्थापना नागपुर में हुई थी। कहाँ हुई थी? नागपुर में हुई थी। तो इस बातों को जो है आप लोग को ध्यान में रखना जरूरी है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे को, इसमें कह रहा है मानव और नागरिकों के अधिकार के घोषणा पत्र के बारे में क्या गलत है? ऑप्शन दिया हुआ है आप लोग के सामने, मैं एक बार क्वेश्चन को फिर से पढ़ रहा हूँ। मानव और नागरिकों के अधिकार के घोषणा पत्र के बारे में क्या गलत है? और जो है ऑप्शन आप लोग के सामने ऊपर दिया हुआ दोस्तों। तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि इसका आंसर जो होगा वह होगा ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा? सभी वयस्कों को मताधिकार दिया गया। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है नदी जो बिहार का शोक कहलाती है, तो कोसी को जो है बिहार का शोक कहलाती है। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है वनस्पति जो विषुवत रेखीय वनों से संबंधित नहीं है, तो अकेसिया जो है दोस्तों, अकेसिया यह विषुवतीय वनों से संबंधित नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो वह जो है दोस्तों सिक्किम में स्थित है नाथुला दर्रा, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है फर फर वनस्पति इनमें से किससे संबंधित है? तो फर जो है दोस्तों यह अल्पाइन वन से संबंधित है। किससे है? अल्पाइन वन से संबंधित है फर वनस्पति, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है दोस्तों पेशावर एवं काबुल किसके माध्यम से एक दूसरे से जुड़े थे? तो वह जो है दो, दोस्तों खैबर दर्रा से एक दूसरे से जुड़े हुए थे। ऑप्शन नंबर ए जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा।
दोस्तों इसमें कह रहा है भारत में रेल मंडलों की वर्तमान में संख्या कितनी है? तो दोस्तों अभी जो है रेल मंडल में, अभी जो है रेल में 18 डिवीजन है और 73 जो है सब डिवीजन है। ओके, तो इसका आंसर होना चाहिए 18। ओके, अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें कह रहा है दोस्तों वर्ष जिसमें प्रथम पृथ्वी सम्मेलन आयोजित हुआ था, तो उन्नीस सौ बिरानवे में जो था वह प्रथम पृथ्वी सम्मेलन आयोजित हुआ था और उन्नीस सौ संतानवे में द्वितीय पृथ्वी सम्मेलन आयोजित हुआ था। तो इस बात को आप लोग को जो है ध्यान में रख लीजिएगा, ठीक ना। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें कह रहा है भारत में दूसरा सबसे बड़ा जलप्रपात कौन सा है? तो वह जो है दोस्तों जोग जो है जोग, यह भारत में दूसरा सबसे बड़ा जलप्रपात है और जो पहले स्थान पर वह है महात्मा गांधी जलप्रपात। ओके, तो इस बातों को जो है आप लोग को ध्यान में रख लीजिएगा। अब चलिए आगे आगे इसमें कह रहा है दोस्तों तमिलनाडु में शीतकालीन वर्षा का क्या कारण है? तो दोस्तों इसका जो मुख्य कारण है वर्षा का वह है उत्तर पूर्व मानसून से जो है तमिलनाडु में शीतकालीन वर्षा होती है, ठीक ना। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें कह रहा है चंद्रमा की घूर्णन अवधि कितनी होती है? तो चंद्रमा की जो होती है घूर्णन अवधि वो 28 दिन के लिए होती है। कितने दिन के लिए? 28 दिन के लिए। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें कह रहा है दोस्तों जनगणना 2001 के अनुसार किस व्यावसायिक वर्ग में भारत की कार्यशील जनसंख्या की संलग्नता द्वितीय सर्वाधिक रही थी? तो दोस्तों तृतीय जो है व्यावसायिक वर्ग में जो है भारत की कार्यशील जनसंख्या की संलग्नता सर्वाधिक रही थी। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें कह रहा है दोस्तों कारक जो जलवायु को प्रभावित नहीं करती है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि पृथ्वी के जो जो है परिभ्रमण परिभ्रमण गति यह जलवायु को प्रभावित नहीं करती है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर गौर कीजिएगा दोस्तों। इसमें जो है हमने जो है पूरा सौ क्वेश्चन का जो है बताया है कि क्वेश्चन जो है कैसा कैसा पूछा जाता है। आइए क्वेश्चन नंबर आगे लेते हैं दोस्तों। इसमें कह रहा है दोस्तों क्या कह रहा है, भारत भारतीय राज्य जिससे होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है। तो दोस्तों इसमें एक ट्रिक होता है, क्या होता है ट्रिक? मित्र पर गमछा झार। यह जो है ट्रिक मैंने जो है ऊपर यहाँ पे लिख दिया है। मी से होता है मिजोरम, त्र से होता है त्रिपुरा, प से होता है पश्चिम बंगाल, र से होता है राजस्थान, ग से होता है गुजरात, म से होता है मध्य प्रदेश, छ से होता है छत्तीसगढ़ और झाड़ से होता है झारखंड। इन जो है इन राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है, बाकी जो भी रहेगा उससे जो है कर्क रेखा नहीं गुजरती है। तो बिहार जो है इनमें से नहीं है, तो इसका आंसर होगा बिहार। और क्वेश्चन में भी वही कहा है कि किससे होकर जो है कर्क रेखा नहीं गुजरती है, तो बिहार से जो है कर्क रेखा नहीं गुजरती है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है राउरकेला लौह एवं इस्पात संयंत्र जिस राज्य में अवस्थित है वह कहाँ पे है दोस्तों? तो वह जो है उड़ीसा में स्थित है, उड़ीसा में अवस्थित है राउरकेला लौह इस्पात संयंत्र। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है दोस्तों संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? तो हम लोग जानते हैं कि 24 अक्टूबर 1945 को जो है दोस्तों संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हुई थी, इसलिए जो है दोस्तों 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया जाता है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है दोस्तों कंगारू कहाँ का मुख्य पशु है? तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि कंगारू जो है ऑस्ट्रेलिया का मुख्य पशु है, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसका जो होगा आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा दोस्तों। ओके, अब चलिए क्वेश्चन नंबर अगला में, इसमें कह रहा दोस्तों निम्न में से कौन कौन जो है शरीर में विटामिन डी बनाता है? तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि त्वचा जो है शरीर में विटामिन डी बनाता है। ठीक, अब अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो वह जो है दोस्तों लाल बहादुर शास्त्री ने जो है जय जवान जय किसान का नारा दिया था। ओके, अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है संतोष ट्रॉफी जो है किस खेल से से संबंधित है? तो फुटबॉल से जो है संतोष ट्रॉफी संबंधित है, ऑप्शन नंबर ए होगा करेक्ट आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है दोस्तों यूनेस्को यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है दोस्तों? तो इसको जो है इसका जो है मुख्यालय वह कहाँ है? पेरिस में, यानी कि फ्रांस या फिर पेरिस में है। ऑप्शन नंबर सी होगा वह करेक्ट आंसर। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है दोस्तों खाद्य श्रृंखला में उत्पादक प्रकाश सौर ऊर्जा को किसमें बदलते हैं? तो वह जो है दोस्तों रासायनिक ऊर्जा में बदल देते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आगे देखिए, इसमें क्या कह रहा है प्रोटीन संश्लेषण होता है, किसमें होता है प्रोटीन संश्लेषण? तो वह जो है दोस्तों राइबोसोम में प्रोटीन का संश्लेषण होता है, तो ऑप्शन नंबर ए जो है वह करेक्ट आंसर है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है दोस्तों जैव मंडल में रासायनिक पोषकों का चक्रण होता है, किसके द्वारा जो है जैव मंडल में रासायनिक पोषकों का चक्रण होता है? तो वह जो है दोस्तों जल द्वारा भी होता है, वायु द्वारा भी होता है, भूमि द्वारा भी होता है। इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा, इनमें से सभी। ओके, अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है दोस्तों भारत में खरीफ फसल का कौन सा मौसम अच्छा रहता है? तो दो, दो, दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि जो है जुलाई से अक्टूबर तक जो रहता है वह खरीफ फसल के लिए काफ़ी अच्छा मौसम रहता है, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए क्वेश्चन नंबर अगला की ओर, इसमें कह रहा है दोस्तों दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी में घटी भोपाल गैस दुर्घटना में किस जहरीली गैस का रिसाव हुआ था? तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि इसमें जो है दोस्तों मिथाइल आइसोसाइनेट के कारण जो है मिथाइल आइसोसाइनेट के कारण जो है भो, भोपाल में गैस दुर्घटना हुई थी। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, दोस्तों इसका जो होगा answer option option number B होगा मिथाइल आइसोसाइनेट। ओके, अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें कह रहा है दोस्तों आहार श्रृंखला में मौजूद मेढक, टिड्डा, घास और सांप में यदि घास प्रथम पोषी स्तर पर है तो तृतीय पोषी स्तर पर कौन होगा? तो इसमें जो है दोस्तों मेढक और सांप जो है दोनों होगा। ऑप्शन नंबर डी जो है वह करेक्ट आंसर हो है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें कह रहा दोस्तों पुनरुद्भवन की विशेषता विशेष क्षमता पाई जाती है, यानी कि पुनरुद्भवन की विशेष क्षमता जो है कहाँ पाई जाती है? तो वह जो है दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि वह जो है दोस्तों कहाँ पाई जाती है, इका इकाइनोडर्मेटा में पाई जाती है। कहाँ पे? तो इकाइनोडर्मेटा में पाई जाती है पुनरुद्भवन की विशेषता, यानी कि पुनरुद्भवन की विशेषता, पुनरुद्भवन की विशेषता जो है दोस्तों यह इकाइनोडर्मेटा में पाई जाती है। ओके, अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें कह रहा है दोस्तों टू फोर डी क्या है? तो दोस्तों उससे पहले हम लोग यह जानते हैं कि आखिर यह होता है क्या है टू फोर डी। तो यह जो है दोस्तों एक खरपतवार नाशक है और इसका जो होता है पूरा नाम वो होता है डाइक्लोरोफिनाइल ऑक्साइल एसिटिक एसिड। क्या होता है? डाइक्लोरोफिनाइल एसिटिक एसिड, इसका जो होता है पूरा नाम होता है। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें कह रहा है दोस्तों आपतन का कोण, आपतन का कोण जो है किसके बीच बनता है? तो हम लोग जानते हैं कि यह कोई अगर परावर्तित सतह है तो अगर इसमें जो है कोई किरण आकर इससे जो है टकरा कर फिर जो है ऊपर ही वापस ही लौट जाती है और यह एक अभिलंब है, तो इसको हम लोग कहते हैं आपतन कोण और इसको हम लोग कहते हैं परावर्तन कोण। तो वह जो है दोस्तों आपतन यानी कि आपतित किरण और अभिलंब के बीच जो है आपतन कोण का निर्माण होता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे और इसमें कह रहा है दोस्तों कैक्टस में पाए जाने वाले अनुकूलन कौन सा अनुकूलन है? तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि कैक्टस में जो होता है पर्णाभ एवं पर्णशूल अभि अभिकूलन होता है। क्या होता है? पर्णाभ और पर्णशूल अभिकलन जो है वह कैक्टस में होता है। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर इकहत्तर में चलते हैं। इसमें कह रहा है दोस्तों एक खाद्य श्रृंखला के कुछ ही चरण होते हैं क्योंकि हर चरण पर ऊर्जा घटती जाती है। क्या होती है? ऊर्जा घटती जाती है। ऑप्शन नंबर ए जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें इसमें कह रहा है दोस्तों ये आपके सामने एक ग्राफ दिया हुआ है, इसमें कह रहा है ए का मान क्या हो सकता है? तो ए का मान जो है यहाँ पे जीरो होगा। अब कहिएगा क्यों होगा? क्योंकि इसका जो है वेग वह एक समान है और हम लोग जानते हैं कि अगर किसी वस्तु का वेग अगर एक समान हो तो उसका एक्सीलरेशन जीरो होता है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी शून्य होगा। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें कह रहा है दोस्तों विभिन्न रंगों के समूह को कहाँ मतलब क्या कहते हैं? तो उसको हम लोग कहते हैं वर्ण परिपाटी कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा, वर्ण पट्टी कहा जाता है। इसमें कह रहा है दोस्तों प्रत्यावर्ती धारा में क्या होता है? तो प्रत्यावर्ती धारा में जो है उसका मतलब एसी करंट में जो है, एसी करंट में, अल्टरनेटिंग करंट में हमेशा उसकी धारा की दिशा और मान जो है हमेशा बदलती रहती है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है दोस्तों, प्रकाश की एक किरण एक माध्यम जिसका अपवर्तनांक म्यू वन से चलकर दूसरे माध्यम म्यू टू होगा शायद, जिसका अपवर्तनांक म्यू टू है में प्रवेश करती है। अगर आपतन कोण आई और अपवर्तन कोण आर हो तो साइन आई बटे साइन आर का मान क्या होगा? तो हम लोग जानते हैं, क्या जानते हैं म्यू, हम लोग जानते हैं कि म्यू वन टू बराबर क्या होता है, साइन आई बटे साइन आर. ओके, और अगर हम इसको यानी कि तोड़ते हैं तो वह होता है म्यू टू बटे म्यू वन बराबर होता है साइन आई बटे साइन आर. तो इसका आंसर होगा option number D, mu two बटे म्यू वन। ओके, अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है दोस्तों, किसी प्रतिरोध में प्रभावित होने वाली विद्युत धारा के कारण उत्पन्न उष्मा क्या होती है? तो हम लोग जानते हैं, क्या जानते हैं, हीट बराबर आई स्क्वायर आर टी होता है ना, आई स्क्वायर आर टी। तो हीट जो है दोस्तों, हीट यह विद्युत धारा के वर्ग के समानुपाती होता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा, विद्युत धारा के वर्ग के समानुपाती होता है हीट। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है दोस्तों, घोड़ा यदि एकाएक चलना प्रारंभ कर दे तो अश्वारोही के पीछे की तरफ गिरने की आशंका का कारण क्या है? तो वह जो है दोस्तों विश्राम जड़त्व के कारण जो है वह पीछे की ओर गिरने लग जाता है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा, विश्राम जड़त्व। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है दोस्तों, जब दो समानांतर तारों से एक ही दिशा में विद्युत धारा प्रवाहित होता हो रही हो तो, तो वे जो है दोस्तों एक दूसरे को आकर्षित करेंगे। क्या करेंगे? एक दूसरे को आकर्षित करेंगे। ऑप्शन नंबर ए जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों यह जो है एक न्यूमेरिकल का सवाल है दोस्तों, तो इसका जो है इस क्वेश्चन को आप लोग जो है अपने से सॉल्व कीजिएगा और इसका जो है आंसर मैं आप लोग को बता देता हूं। आप जो है वीडियो को पॉज करके जो है इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। इसका जो होगा आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा 0.25 न्यूटन। ओके, और इसका जो है इनकी सॉल्यूशन मैं आप लोग को अगले वीडियो में प्रोवाइड कर दूंगा। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा दोस्तों, जब दोनों द्रव्यमान के बीच गुरुत्वाकर्षण का मान क्या होगा? तो हम लोग जानते हैं जी बराबर क्या होता है, G M one into M two बटे आर स्क्वायर. क्या होता है, छोटा जी बराबर छोटा जी बराबर होता है बड़ा G into M one into M two बटे आर स्क्वायर होता है ना। तो हम लोग जो है इसके स्थान पे क्या रखना है, इसका मान रखना है। तो हम लोग क्या लिखेंगे, जी बराबर जी बड़ा जी और एम वन का मान है फाइव के जी गुना एम टू का मान है दस के जी और उसके बीच की दूरी है कितना, दस मीटर, यानी कि इसका स्क्वायर यानी कि एक सौ हो जाएगा। इसको काटिएगा दोस्तों, इसको काटने के बाद आ, आ जाएगा जी बराबर जी यानी कि छोटा जी बराबर बड़ा जी बटे टू। ओके, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा जी बटे टू। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है दोस्तों, एक मिनट, इसमें कह रहा है, गौर कीजिएगा, कह रहा है एक विलयन जिसका पीएच मान है थ्री, तो उस विलयन में OH की सांद्रता क्या होगी। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों। हम लोग जानते हैं कि पीएच मान बराबर क्या था फॉर्मूला, एक मिनट, हम लोग जानते हैं कि पीएच बराबर होता है माइनस लॉग एच प्लस, क्या होता है, माइनस लॉग एच प्लस होता है। यह होता है पीएच का फॉर्मूला। अगर हम लोग इसमें इसका मान दिया हुआ, इसका मान दिया हुआ थ्री बराबर माइनस लॉग एच प्लस, इतना हो गया। तो हमको जो है निकालना है क्या, H plus यानी कि OH का मान निकालना है, OH माइनस का मान निकालना है। तो वो कैसे निकलेगा, हमको जो है सबसे पहले H plus का मान निकाल लेंगे। तो इसको हम लोग कैसे निकालेंगे वो देखिएगा, गौर कीजिएगा दोस्तों। इसको हम लोग क्या लिख, अगर यहाँ पे यानी कि माइनस है तो इसको हम लोग जो है सेट कर लेंगे तो यह हो जाएगा माइनस थ्री बराबर लॉग एच प्लस। ओके, अब देखिए हमने क्या लिखा, माइनस थ्री बराबर लॉग एच प्लस। ओके, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसको हम हम लोग जो ऐसे लिख सकते हैं लॉग दस पावर माइनस थ्री बराबर लॉग एच प्लस लिख सकते हैं इसको ऐसे। तो इसमें जो जो है दोस्तों लॉग लॉग जो है हट जाएगा, इसलिए H plus का मान कितना हो जाएगा, दस पावर माइनस थ्री हो, हो जाएगा H plus का मान। H plus का मान कितना निकला है दोस्तों, दस पावर माइनस थ्री निकला है H plus का मान। और हम लोग हम लोग क्या जानते हैं कि H plus into O H minus बराबर होता है दस पावर माइनस चौदह, हम लोग जानते हैं यह बात। ओके, तो हम लोग क्या निकालेंगे, H plus का मान आया था कितना, दस पावर माइनस थ्री। ओके, और हमको इसमें जो है H plus का मान दिया हुआ है दस power minus three into O H minus बराबर दस पावर माइनस चौदह। अब इसमें जो है हम लोग को OH का मान निकल के आ जाएगा। हम जब इसको जो है सेट करेंगे तो यह जो है आ, आ जाएगा, कितना आ जाएगा, OH बराबर आ जाएगा दस पावर माइनस ग्यारह। ओके, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए दस पावर माइनस ग्यारह। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें कह रहा दोस्तों एक इलेक्ट्रॉन का भार एवं आवेश होता है, वह कितना के बराबर होता है आवेश, वह जो है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी एक बटे एक सौ अठारह सौ अड़तीसवां प्रोटॉन का भार तथा ऋण आवेश होता है। ऑप्शन नंबर सी जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों आप लोग जो है क्वेश्चन को देख रहे हैं ना, क्वेश्चन कैसा पूछा जाता है। तो अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें कह रहा दोस्तों ग्रेफाइट को पेंसिल में प्रयोग किया जाता है क्योंकि यह जो है कागज पर चिन्ह अंकित कर सकता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। इसमें कह रहा दोस्तों इसमें जो है, इसमें कह रहा है इस अभिक्रिया में जो है, इस अभिक्रिया में किसका ऑक्सीकरण हो रहा है या फिर ऑक्सीकारक हो रहा है वो बताना है आप लोग को। तो मैं आप लोग को बता दूं कि सी एल टू जो है ऑक्सीकारक की तरह व्यवहार कर रहा है, काम कर रहा है। ऑप्शन नंबर ए जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसका जो है पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में जो है मिल जाएगा। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर आगे और इस, इसमें कह रहा है नाइट्रोजन गैस के अणु में कौन से आबंध होते हैं? तो उसमें जो है दोस्तों त्रि आबंध होते हैं। कौन से आबंध? तो त्रि आबंध होते हैं। हम जब निकालते हैं नाइट्रोजन का एक दो तीन, एक दो तीन, यह जो इससे मिलेगी या इससे मिलेगी या इससे मिलेगी, तो इसमें जो है त्रिसहसंयोजी आबंध होते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी होगा वह करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है इस अभिक्रिया में किसका ऑक्सीकरण हो रहा है? तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि एल्युमिनियम का जो है इसमें ऑक्सीकरण हो रहा है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन है, यह एक क्या है? तो यह जो है दोस्तों एक समावयव है। क्या है दोस्तों? तो यह एक समावयव है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है नाभिकीय रिएक्टर में कौन सी ऊर्जा उत्पन्न होती है? तो इसमें जो है दोस्तों नाभिकीय ऊर्जा ही उत्पन्न होती है। जब भी कहेगा नाभिकीय रिएक्टर में कौन सी ऊर्जा उत्पन्न होती है तो उसमें जो है नाभिकीय ऊर्जा होती है, उत्पन्न होती है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें कह रहा है दोस्तों बायोगैस के अवयव कौन कौन से हैं? तो दोस्तों बायोगैस के जो अवयव होते हैं वह मीथेन होते हैं, एच टू एस होते हैं और ऑक्सीजन होते हैं। तो ऑप्शन ऑप्शन नंबर बी जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे को इसमें कह रहा है दोस्तों न्यूक्लियॉन का मान किस पर डिपेंड करता है? तो न्यूक्लियॉन का मान जो है दोस्तों वह न्यूट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या पर डिपेंड करता है। किस पे? न्यूट्रॉन की संख्या और प्रोटॉन की संख्या पर जो है न्यूक्लियॉन का मान डिपेंड करता है। अब जो है दोस्तों इक्यानवे से जो है इक्यानवे से सौ तक जो है मैथ का क्वेश्चन है, तो आप लोग जो है वीडियो को पॉज करके जो है इसका मान हमें आप लोगों को बताना है। इसका जो होगा आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा, इसका मान जो है एक होगा इसका आंसर। ओके, अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे को इसमें कह रहा है इनमें से इनमें से किस परिमेय संख्या को सतत सतत दशमलव के रूप में व्यक्त किया जा सकता है? और इसका ऑप्शन है आप लोगों के सामने आगे दिया हुआ है इसका ऑप्शन ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है दोस्तों। तो इसका जो होगा correct answer option number C होगा, ठीक ना। आप जो है वीडियो को पॉज करके जो है सवाल को सॉल्व कर सकते हैं दोस्तों। ओके, इसमें कह रहा है दोस्तों यदि किसी द्विघात समीकरण के मूलों का योग और गुणनफल की गुणनफल जो है क्रमशः इतना इतना हो तो इसका जो है समीकरण क्या होगा? तो हम लोग जानते हैं कि समीकरण बराबर क्या होता है, एक्स स्क्वायर माइनस मूलों का योगफल। क्या होता है फॉर्मूला? मूलों का योगफल जोड़ मूलों का गुणनफल। क्या होता है? मूलों का गुणनफल, यह होता है फॉर्मूला। तो इसमें जो है Is equal to zero होता है इसका फॉर्मूला। तो एक्स स्क्वायर पहले क्या होगा, एक्स स्क्वायर फिर होगा माइनस मूलों का योगफल है छः एक्स और प्लस मूलों का गुणनफल यानी कि थ्री बराबर जीरो, यह होगा इसका समीकरण। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। आप लोग जो है अब जो है मतलब इनकी मैथ का क्वेश्चन है तो आप लोग जो है वीडियो को पॉज करके जो है इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लीजिए। इसका जो होगा आंसर चौरानवे नंबर का, इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा। ओके, अब चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर इसमें करा है, इसका आंसर क्या होगा दोस्तों, आप लोग वीडियो को पॉज कीजिए और क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। इसका जो होगा आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा चालीस। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसका जो होगा आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा। ओके दोस्तों, और इसका जो है सॉल्यूशन मैं आप लोग को अगले वीडियो में प्रोवाइड कर दूंगा। ओके दोस्तों, अगर मैं इसका अगर इनकी सॉल्यूशन कर कर दूं तो मतलब वीडियो जो है काफ़ी लंबा हो जाएगा। ओके, मैं आप लोग को जो है इसका सॉल्यूशन आपको अगले वीडियो में कर दूंगा। इसका जो होगा आंसर ऑप्शन, इसका हो, ऑप्शन नंबर बी होगा चार सौ, करेक्ट आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसका जो होगा आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा माइनस फोर। आप जो है वीडियो को पॉज करके जो है क्वेश्चन को सॉल्व किया कीजिए दोस्तों, उसके बाद ही आप लोग का यानी कि प्रैक्टिस अच्छा हो जाएगा। इसमें कह रहा दोस्तों इसका जो है अंक, इकाई अंक क्या होगा, इकाई अंक जो है इसका जीरो होगा। क्या होगा, जीरो होगा, क्योंकि यहाँ पे इक्यासी है, बेरासी है, तिरासी, चौरासी, पचासी, अंतिम में जो है एक आएगा पचासी और एक है बेरासी। जब इन दोनों को जो है मल्टीप्लाई करेंगे तो इकाई स्थान पे जो है जीरो आ जाएगा। और हम लोग जानते हैं कि जीरो को अगर किसी संख्या से भी गुना करेंगे तो वह जो है जीरो ही रहेगा, इसलिए जो इकाई अंक इसमें जीरो ही हो जाएगा। अब चलिए क्वेश्चन, आज की क्लास का अंतिम क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को जो है, इस क्वेश्चन का जो है सॉल्यूशन मैं आप लोग को अगले वीडियो में प्रोवाइड कर दूंगा दोस्तों। इसका जो हो जाएगा आंसर अंतिम क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी हो जाए हो जाएगा करेक्ट आंसर। ओके दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग को जो है आज का क्लास अच्छा लगा होगा। तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो फिर मिलते हैं आप लोगों से ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो में। Best of luck.